हे वाईटीबीएंस की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों, बहुत सारे व्यूअर्स एक सवाल पूछ रहे हैं, समर के अंदर कौन सा सबसे बढ़िया Honeymoon Destination होने वाला है इस साल, खास करके इंडिया के अंदर। तो दोस्तों, मैंने इस पे बहुत अच्छी रिसर्च करी और बहुत सारे तथ्यों के आधार पर मैं आपके लिए इस डेस्टिनेशन का नाम लेकर के आ गया हूं। तो बने रहिए वीडियो पर लास्ट तक। आपको आज इस गजब की न्यूज को देने वाला हूं कि इस साल हनीमून के लिए कौन सा डेस्टिनेशन है इंडिया के अंदर नंबर वन, कैसी फैसिलिटीज हैं और आपके बहुत सारे जो व्यूअर्स के सवाल हैं उनके जवाब भी इस डेस्टिनेशन से जुड़े हुए इस वीडियो में देने वाला हूं। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने YTBHARAT channel को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो नीचे देखिए रेड बटन आ रहा है Subscribe का, जाकर के अभी पहले तुरंत क्लिक करो Subscribe बटन पर, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाओ, ऑल को सेलेक्ट करो ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलती रहे और आप हमेशा अपडेटेड रहें इसी तरह की गजब की न्यूज के साथ। दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले आपके लिए इसी तरह का रेगुलर कंटेंट मैं लेकर के आता रहूं। आइए देर नहीं करते हैं, आपको इस Honeymoon Destination जुड़ी हुई सारी जानकारियां देना स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों, दोस्तों इस साल इंडिया में जो नंबर वन Honeymoon Destination है मेरे अपने रिसर्च के आधार पर वो Kashmir होने वाला है, क्योंकि ऐसी बहुत सारी वजहें हैं कि Kashmir इस साल नंबर वन Honeymoon Destination बनकर के उभरा है। दोस्तों, सबसे पहली बात नंबर वन पर इस साल Kashmir में जो स्नोफॉल हुई है वो पिछले 20 साल के रिकॉर्डों को ब्रेक करके इतनी अच्छी और जबरदस्त स्नोफॉल हुई है कि उसका असर आपका लगभग मई तक रहने वाला है। Gulmarg में अगर आप जाएं, पहलगाम में जाएं, तो आप जब ट्रैवल करेंगे अप्रैल मई के अंदर तो आपको बहुत अच्छी स्नो वहां पर पड़ी हुई मिलेगी। लाइव तो नहीं मिलेगी क्योंकि मार्च के अंदर ही संभावना होती है कि लास्ट स्नोफॉल पड़ती है Kashmir के अंदर या अदर ट्रैवल डेस्टिनेशन पे इंडिया के, तो आपको Kashmir के अंदर हो सकता है पहले मार्च के 10 दिनों में स्नोफॉल मिल जाए और उसका असर आपको लगभग मई तक देखने को मिलेगा। और उसके बाद का भी जो वेदर है Kashmir का, वो परिस्थितियां जो Honeymoon Destination के लिए आपको नंबर वन कोई डेस्टिनेशन बनाती है, वो सारी Kashmir में आपको इस साल मिलने वाली हैं। तो जाइए अपने हनीमून को सेलिब्रेट करिए। नंबर दो वजह दोस्तों, Kashmir में जब से अमन दोबारा से स्टार्ट हुआ है और शांति की प्रक्रिया बिल्कुल अच्छे ढंग से चल रही है, हाई टाइट सिक्योरिटी है, किसी भी तरह का किसी भी तरह का थ्रेट नहीं है कि वहां पर जाकर के किसी भी तरह का इशू आपको फेस करना पड़े। गवर्नमेंट ने इतने अच्छे प्रबंध कर रखे हैं, तो बेखौफ होकर के अब आप Kashmir जा सकते हैं, श्रीनगर जा सकते हैं, Gulmarg जा सकते हैं, पहलगाम जा सकते हैं, सोनमर्ग जा सकते हैं और इतने अच्छी यादगारों के साथ आप अपने हनीमून कंप्लीट करके वापस आ सकते हैं। और वर्ल्ड की सेकंड हाईएस्ट आप केबल कार, रोपवे, गंडोला को करना मत भूलना। कभी भी जाना Kashmir तो Gulmarg जरूर जाना और वहां पर जाकर के आप गंडोला राइड को जरूर एंजॉय करना। यकीन मानिए आप वाह वाह करते ही रह जाएंगे। और इसके साथ एक और न्यूज़ है कि अप्रैल के अंदर आपका ये गंडोला राइड, मई के अंदर और आगे भी आपको ये गंडोला राइड ओपन मिलेगा सेकेंड फेज का। तो वहां पर जाकर के आप बहुत ही हाइट पर अच्छी आपको स्नोफॉल मिलेगी पड़ी हुई, वहां पर जाकर के आप पूरे Gulmarg वैली का व्यू देख सकते हैं और बहुत अच्छी मेमोरी के साथ वापस आ सकते हैं। दोस्तों तीसरी सबसे बड़ी वजह होने वाली है कि Kashmir का पैकेज जो है वो इस साल अदर ट्रैवल डेस्टिनेशन के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं तो समर के अंदर जैसे हिमाचल का इस साल बहुत ज़्यादा रेट इंक्रीज हो गया है पैकेज का, Kashmir में आपको पैकेज सीजन के अंदर ज़्यादा कॉस्टली नहीं मिलने वाला है। लगभग हज़ार से डेढ़ हज़ार से दो हज़ार रुपये तक का ही डिफरेंस आया है, जबकि हिमाचल जैसे डेस्टिनेशन पे पाँच से छः हज़ार रुपये का इंक्रीज हो चुका है। खास करके समर पैकेजेस के अंदर अगर आप लेते हैं तो आपको पाँच से छः हज़ार रुपये जो आप अप्रैल पंद्रह तक पे कर रहे थे नॉन सीजन में, वो आपको फाइव से सिक्स थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो मेरा ये मानना है कि आप हिमाचल अगर जाना चाहते हैं तो वो आपकी चॉइस है, लेकिन अगर आप हिमाचल को छोड़ दें तो आपके लिए सबसे बेहतरीन जो डेस्टिनेशन होने वाला है, कॉस्ट इफेक्टिव और बिल्कुल लग्जरियस मेमोरेबल, वो Kashmir होने वाला है। तो मेरे अकॉर्डिंग YTBHARAT की सलाह यह है, इस साल number one honeymoon destination Kashmir आप होकर के आइए और हमेशा याद रखेंगे आपको जो मैंने सलाह दी है। मिलते हैं इसी तरह के अगले बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो में। YTBHARAT को तुरंत Subscribe कर लो, नीचे जाके रेड बटन पर क्लिक करके साथ में मिलेगा बेल आइकन को दबाना, ऑल को सेलेक्ट करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और हमेशा YTBHARAT channel पर बने रहना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।
Subscribe कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।